Hey guys, my name is Rahul Kuntal और यार मैं आज बात करने वाला हूँ आगरा उनिवर्सिटी के exams के बारे में मतलब की exams का pattern क्या रहेगा exams की timing क्या रहेगी मतलब duration कितनी रहेगी कितनी meetings में, कितनी shift में exam होंगे और कौन से exams written basis पर लिये जाएंगे इनमें कुछ exams ऐसे भी है जो written basis पर होंगे वो सब कौन से exams होंगे और कितने questions students को attempt करने हैं इस सब के बारे में आज हम बात करेंगे So guys, welcome to the ground and ground lovers, welcome to you तो university का जो notice है वो यह है कि जो exams होंगे वो UG में second और third year के होंगे और PG में केवल second year के UG मतलब BA, BSC, BCOM और all bachelor degree courses और PG मतलब MAMSC, MCOM and all master degree courses तो इसमें जो exams होंगे वो OMR based होंगे और कुछ exams हैसे भी हैं जो written based होंगे written based की exam से बारे में बात करेंगे पहले OMR based की बात कर लेते हैं तो इसमें जो आपकी timing रहेगी वो रहेगी आपकी गंटा 30 मत मतलब की आपको exam करने के लिए डेढ़ गंटा मिलेगा और डेढ़ गंटे में आपको 50 questions करने हैं last video में मैंने बताया था कि आपको 60 questions करने हैं क्योंकि university का जो पहले letter आया था उसमें कहा गया था कि students को 60 questions करने हैं लेकिन जो latest news आई है वो यह आई है कि students को केवल 50 questions attempt करने हैं फिलाल आपको ज़्यादा attention लेने की ज़रूरत नहीं है केवल आपको 50 questions ही attempt करने हैं इसमें सबसे आधा important जो news है वो यह है कि मान के चलिए आप BA कर रहे हैं और BA में आपके पास 3 subject हैं History, Geography और Hindi तो पहले जो exam होते थे वो इस तरह होते थे कि 2 History के, 2 Geography के और 2 Hindi के और मान के चलिए अगर आप B.S.C. कर रहे हैं तो B.S.C. में आपके बाद subject हैं PCM तो पहले ऐसे exam होते हैं कि Physics के 3 Math के 3 और Chemistry के 3 लेकिन इस बार जो University का notice आया वो यह है कि हर subject है केवल एक ही exam होगा जैसे कि मान लिए B.S.C. कर रहे हैं आप तो History का एक पेपर होगा Geography का एक पेपर होगा और Hindi का एक पेपर होगा ऐसे ही B.S.C. में आपका Physics का एक पेपर होगा Math का एक पेपर होगा और B.S.C. का एक पेपर होगा तो सारी सब्जेक्ट सा केवल एक एक ही एक्जाम होगा इस बार दो या तीन एक्जाम नहीं होगे केवल एक एक्जाम आपको देना है इस बार जो एक्जाम होगे वो तीन मीटिंग्स में होगे हमेशा की तरह पहला जो exam होगा वो 8 बज़े से लेकर साड़े 9 बज़े तक रहेगा दूसरा exam जो होगा वो साड़े 11 बज़े से लेकर और 1 बज़े तक रहेगा और जो तीसरा exam होगा वो 4 बज़े से लेकर साड़े 5 बज़े तक रहेगा तो पहले की तरह 3 shift में ही exam होगे अब बात करते हैं कौन से exams written basis पर होंगे तो इसमें जो कुछ subject हैं जैसे कि philosophy है उर्दू है इनको written basis पर कराया जाएगा और बागी जो scheme आईगी university द्वारा जब date seat आईगी date के साथ तो उसमें बता दिया जाएगा कि कौन से exams written basis पर होंगे तो बस यह थी कुछ जानकारी exam pattern के बारे में university के अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना अगर आपके पास कोई सवाल या सुजाब हो तो उसे comment करके जरूर बताना और अगर channel पर नहीं हो तो channel को subscribe जरूर करना और एक चीज़ हमें सायात रखना never stop playing never stop learning जय हिंद